हम लोग श्री उपदेश्वामृत से पढ़ेंगे वर्स आर्ट यानि आर्च श्लोक आठवा है और दूसा दिन है इसमें वन्न के जारा कैसे वेक्ती कुप ब्रज में रहने का प्रयास करना चाहिए मेरे साथ में बोलीगा तन्नाम रूप चरिता दिसुकिर्तनानू स्मरत्यो क्रमेड रसनाम निसीन योज्य तिष्टन ब्रजेत दनुरागी जनानु गामी कालम नये दखिलमेत्यु पदेश सारमृ इसके आशब्दों करत मैं बता चुका हूँ अब खारे अनुबात को समस्त उपदेश्यों का सारी यही है कि मनुष्य अपना पूरा समय चौविसों घंटे भगवान के दिवि नाम दिवि रूप गुणों तथा निति लाओं का सुन्दर धंग से कीर्तन तथा स्मरण करने में लगाए जिससे उसकी जीप तथा मन क्रमश अवेस्त रहें इस वह ग्रीन रंग की कुछ होंगे अगर आपको चाहिए तो ले सकते हैं कि दर रखावा पीछे की तरफ और यहां पर भी वह पिरामिट टाइप के थे ना उसे बुख से बदावागी पड़ने में ताहत पर यहां चूकि मनुष्य का मन उसका शत्रू या तो मित्र हो सकता है में अत्यव उसे मन को अपना मित्र बनाने के लिए परिशक्षit करना चाहिए बहुत अच्छी बात थी आच्छी बात है अज इसमें जबकर से मैं भी विचार कर रहा था विचार कर रहा मनले अरब अचार आही जाता है जब मैं इस पर एक कहानी सुनाते हैं आपको हमारे मन में जो भी आता है प्राय हम जट बोल देते हैं एक बहुत सुंदर फिलोसफर थे गनाम सोक्रेटस सुना आपको बहुत सुंदर आज एक भक्त ने शेयर किया उस्दम सटीक बात आती कैसे मन को प्रसक्षण देना चाहिए तो उन तीन चलनियों का उपयोग करूंगा जो आप उसके बारे में जानते हो जो बोलना चाहते हो क्या आपको वाकई पता है तो उसके बाद वो बोले कि दूसरी चलनी यह है कि तुम उसकी बुराई करोगे या तुम उसका अच्छा बोलने वाले है अच्छा तो नहीं बुलने वाले हैं फिर बोले कि क्या ये मेरे लिए हितकर होगा कि अहितकर होगा सोकरेतस न भूला तूने का कि पता निया आपके लिए अच्छा की नियीग बुरा हो गया बुराओं यक हो पता नहीं तुम मनुं कि ऑनुरा बुढ्दी की तरह विचारी नहीं कर रहे हो कि तुम बोल रहो किसी के बारे में वो सत्य है कि नहीं वो उस मेरे मेरे लिए मेरे लिए हितकर है कि नहीं और तुम जो उसके बारे में बोल रहे हैं वो सच है मैं वो उसकी बुराई कर रहे हैं यह भलाई कर रहे हैं यह भी कुछ बता नहीं कि सभी बोल रहा हूं ना मैं पर हम परामने देना चाहिए चेंज नहीं करना चाहिए बहुत अच्छा बनने बता है कि मैं पहला चीज क्या तुम सत्य बोल रहे हो मेरे मित्र के बारे में हमको पता है निमकिसे सुने थे दूसरा बात बोले देयालुता के ऊपर उन्हेंने कहा कि मेरे मित्र के बारे में जो तुम बोल रहे हो वो अच्छा है कि बुरा है ने ने वो बुरा है मेरा मित्र है तीसरा कि क्या उससे मेरा कुछ फायदा होगा is it of any use to me मालो गलत भी बोल रहे हैं तो उससे मेरा कुछ प्रियोजन है तो कि तो नहीं कोई प्रियोजन नहीं है समझाए तीन बड़ा ची बात है एक सत्य है कि नहीं तुम अच्छा बोल रहे हो कि नहीं और उससे क्या मेरा कुछ लाभ होगा कि नहीं तो देखा जाए तुमको पता भ प्रवार भी कृष्ण ने बोला है दूसरे की निन्दा नहीं करता उसका धार मैं सब्सक्राइब करूंगा और कितनी बाते हम फ्यर्थ की दर के उदर सुनते हैं से मारा कोई फाइदा नहीं होता है तो अब यहां प्रभपाजी कह रहे हैं कि मन को अपने मित्र बनाने के डी विच्ण को सारी यही है कि मन को किसी न किसी रूप में क्रिष्ण के साने धिमें работать कृष्णे फोकस रके मन-मना वीट्रागा भ्याकरोधा मन मया माम पासरता बाहवो व यान-तपसा पूता मधभाव मागता जा आप देख रहे हैं कि मन की शक्ति कितनी अद्बुत है हमक किस कि समर्ट व्याह सतम विष्णु विश्मिर्ट व्य नwhite तुचत सर्व विधी निशेद शु एटाय और Εवा किंकरा संस्कृत का बाद सुन दॉड़ श्लोक है रulk हमेशा हृक्रिशन का विष्णु का स्मरण करना चाहिए और उडर कभी नहीं करना चाहिए सारे विधी निशेयतों का उत्देश सारे विधी निशेयत इस उत्देश के किंकरथा दास है और यही बात है आप बورने कि अभी तक शुक्रमांग सात जिद्नी भी उत्ते देशिया नं भग वान में कैसे फिक्स रहे कृष्ण भावनामृत आंदूलन विशेश रूप से मन को प्रसिक्षित करने के लिए है जिससे वे सदेव कृष्ण के कार्में लगा रहे यह भी बात मैं भक्त को बोल ला था आज भक्त बोले आपने जब क्लास के लिए मना किया तो क्लास कर ही लेना चाहिए एक हम ब्रा सकते हैं कि कंहावार सकते हैं नहीं करोगे तो नहीं करोगे कलास तो हो जाओगे खलास rule अंदू और इधर तो कुछ मया करती रहती प्रवर्ति अधी करति में गया नहीं थीके पूंत सवा पांच बज गया कुछ नहीं पड़ा साड़े पांच बज ठीक है पुठात पा लेते हैं फिर छे बज जो गयतिरी कर लेते हैं अगर मैं यहां नहीं आता तो यह साड़े छे से आठ कसे में भी आर्थ में जाता हूँ भगवान कृष्णी की सिवा में नहीं जाता रहार और फिक प offers देखते हों कि सुपह काना बनाते हैं ऐसा नहीं खाली बच्चों के लिए बनाना है। ऀस म्हिंसा मांनते हो कि वह बच्चों के बनानाиж वह बात नहीं भगवान के लिए बना रहे हैं वह इक अलग क्टेस्ट है है कि मज़े तो बाद सुबह साहत है कि चुछी मुणाने बहुत अच्छा लगता है और आप यही बात ब्रफवाजी बगतिर सामें सिंद्ध हुआ बदाते हैं कि कोई विक्ति कोई कारे कर रहा है तो शेवा के द्वारा उसको उच रस मिलता है इसलिए कारे कर रहा है क्या ल भोग में जाएगी तो मन को खीच लेगी अब इसको positive कैसे apply करेंगे बताइए एक भी इंदरी भवान की सेवे में लगा दे तो मन खिच जाएगा ये अर्थ समझ पारे ना बात आप लोग में देखा को कभी सब्जी जल जाती जरा सा ध्यान अटेगा आपका और खट सब्जी जल जाती तो वस्ततहा absorption is the key word for krishna consciousness ये परम पुझे रधनात महराज को परम पुझे कि what is krishna consciousness in one word krishna bhavna ए शब्द में क्या है तो क्या है absorption भगवान को मैं किसी ने किसी रूप में मन को लगा है और प्रवपाद बड़ा सुदर कहते हैं कि हम लोग इतने छोटे हैं कि भगवान ये नहीं देखते कि क्या सिवा कर रहा है भगवान सही देखती कि हमारा सेवक सिवा में लगा सेवा नहीं मांग रहे हैं हम सेवा की भावना मांग रहे हैं पर फिर से रिपीट कर रहा हूं हम लोग सेवा नहीं मांग रहे हैं हम सेवा की भावना मांग रहे हैं सेवा की भावना अगर है तो सेवा तो है हरे कि श्रमंत्र करना सरवस्रेश सेवा है कि नहीं तो क्या इच्छा सिवा करने की स27 करने की इस हुद रहा है इसा कर सुछिवा करने कि यह बिना रहा ने या आएसा कभी हुआ है आप लोक सब कभी कखी कोई कभी सिवा कुम करने के इतनी इच्छा होती कि एक willen और ख़ as तो अगर ऐसी भावना निरंतर बनी रहे तो आप कृष्ण की स्वाव में लगे रहेंगे कि नहीं बताईए, सिंपल सी बात, यह हरे कृष्ण मंत्र का प्रभाव है, कृष्ण मंत्र एई ते स्वभाव जेई जपे कृष्ण प्रति उपजाए भाव, कृष्ण के मंत्र का हर उसके हरिदे में भगवान की प्रति सिवा करने की भावना आजाती है, वो सिवा का प्रारूप अलग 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 रूप से प्रकट हो सकता है, कोई बोल सकता है, कोई सुन सकता है, कोई किर्थन करेगा, कोई मंदिर का मार्दन करेगा, लेकिन वह सिवा की भावना, वो आप मैंसे पता नहीं कितने भक्त लोगा सुबह की टास में थे इतना सुन्दर चकवर्थी पाद ने ठीका दिया बहुत सुन्दर बात की जैसे ही भगवान देखते हैं तीन प्रकार के लोग आएंगे एक विक्ती जान जो भक्त हैं वो समझते हैं कि भगवान श्रकृष्ण मुला वह वान्यचा जाते हैं कितने कृष्णियों रस्यप्रोगेटिव हैं और दूसरा विद्धि काता है क्रिष्ण की जन्मर्य साब माया है अच्छा तुम माया बोल रहे हो ठीक है तुम माया मही पड़े रहो जन्मर्यूरी के चक्र पड़े रहो कितना सुन्दर ठीका और यह बात सत्य है, यह एकदम पत्थर की लकीर मानी, आचारों ने जो बात बोली है वो एकदम सत्य है, वो realization है, केवल इतना स्विकार कर ले कि क्रिष्ण का जन्म कर्म नित्य है, आप सबी लोग तो स्विकार करते हो, तहीं हम सब लोग पारशक्त बनने वाले हैं, आप रह जाएंगे तो हम भी पास ही हो जाएंगे सुपनार, नहीं लगतना कितनी अजीव सी बात लगती, बदिससे सिंपल अंडर्स्टैंडिंग को मारा नहीं जा सकता, क्रिष्ण डिव है, क्रिष्ण अभी है, मेरे हिर्द में भी है, आपके हिर्द में भी है, यह नित्ता कर सकते हैं, हरे किष्ण मंत्र कर सकते हैं, भगवान के बारे में पढ़ सकते हैं, किसी ने किसी रूप में किर्टन करें, प्रभबाद समझाते हैं कि देखिए, किर्टनी सदाहरी का अर्थ क्या है, इसका अर्थ सिंपल है, यह से प्रभबाद कह रहे है, बोलो भगवान के बारे में या रेकृस्ण मंत्र बोली या भगवान के बारे में बोले कभी आपने सुना नहीं है या बीलोग बहुत को बहुत को बहुत बार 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 बहुता रहता है बलकि यह भूल जाता मन में सैकडों हजारों संस्कार हैं, जुन्ना के वल इस जनम के हैं, अब भी तो विगत अनेक अनेक जनमों के भी है, कभी कभी इस संस्कार एक दूसरे के संपर्क में आकर विरोधि चित्र उत्पन करते हैं, इस प्रकार मन का कार्य बद जीव के लिए खतरनाक बन जाता है, यह थोड़ा समझने का प्रयास किजी, देखिए, हम इस जगत में कोई भी कार करते हैं, उसकी चाप मन में पढ़ती है, अब वो चाप, वो संसकार उभर करके कब विक्ति को किस चीज में प्रविर्त कर दे, आप नहीं कह सकते हैं, अब वो उसके लिए अच्छा होगा या बुरा होगा ये कहना भी मुश्किल है, जैसे परमपुज राधागुंज मारा समझा रहे थे, अज आमिल ने वो द्रश देखा, जिसकी वजिसका पतन हो गया, उसके लिए अच्छा था कि बुरा था? अब आप कह रहे हो अच्छा था, लेकिन अगर मूवी को बीच में द जम दूत पकड़ने नहीं आते, और उसको विष्ण दूत भी दिखाने पड़ते हैं और वो खुद भी आश्चर हो रहा था कि बगवान के दूतों का ना को दर्शन करना, ये मरते समय बगवान का ना मुख में आना, ये तो बड़े-बड़े सादकों के लिए नहीं होता ह नेरे मुझ जैसे पापी के लिए कैसे हो गया, तो बगवान किस पर कैसे किरपा करेंगे, आप समझ नहीं सकते, इन किरपा करने के लिए लगे रहते हैं, तो हम खरे बात कर रहते हैं कि संसकार की, वो कैसे संसकार उभर गया, कि एक दृष्च देख करके इतना परशान हो तो हम कुछ नहीं कह सकते ही प्रपाजी कह रहा है कि व्यक्ति हम भुत ही इस वामलें में भोले हैं कि इक फी जनम का हुआ सुच रहा है कि हमार्य संसकार बने है और वह से ओबर-ओबर के मनोविज्ञान के विद्धार्थी मन के विविद मनो विज्ञानिक परिवर्तरों से भली भाती परचित है जिए वि apologize आपना शरीर त्याक्ति समय मनुष्य जिश्च दिस दशा का स्मरण करता है वह दशा उसे अवश्य प्राप्त होगी मृत्य के समय जीव के मन तथा बुद्धी अगले जीवन के लिए एक विशेश प्रकार के सुप्ष्प शरूप वाले शरीर का निर्वान करते हैं अब हम बहुत ही गंभीर बाते सीखने वाले हैं यदि मन सहसा ऐसे वस्तु के संबन में सोचता है जो हितकर नहीं है तो उसे अगले जन्म में उसी के अंसार जन्म लिना पड़ता है दूसरी और यदि कोई मृत्य के समय क्रिश्ण का चिंतन करता है तो वह गोलोग ब्रिंदावन नामक वैकॉंट लोग को भेज दिया जाता है देहांतर की यह विदी अत्यंत सुक्ष्म होती है आते शिला रूप को स लोग हाइलाइट किया गया है यह हमारे जीवन में कभी भी गटेत हो सकता है यम यम वापी स्मरण भावं तजिति अंति कलेवरं कलेवर थाथ शरीर शरीर त्याकते समय जिस भाव का स्मरण विक्ति करेगा उसकी वह प्राप्ति करेगा अब आप जार कीजिए कि किस बात म एपस्प म मर्ना हो तो किदर जाएगा मन हमारा अब भ्यास किया है बिदर आसे नहीं हो कि तो क्या प्रति दिन कुछ उद्देश लेकर के हमारा अभ्यास नहिं होना चाहिए कि जब हम कोई कार्य करते हैं उसका संस्कार मन में आ जाता है और मन फिर उस कार्य को करने के इच्छुक हो जाता है आप सभी लोग की हाँ पेच्छा है कि अब शाम हो गई हम लोग कुछ पढ़ते हैं आप देख रहे हैं कुछ अगर उर्दू शब्द में उप्योग करूं तलब समझते हैं तलब को जनरली शराब के लिए या खेनी खाने के लिए लगाते हैं कुछ नहीं है आज हमारे आप सा इति हैं थे वर से कुछ काम कॉ उतार जोड़ना है है उसके बाद Smash कि उतार जोड़ने में तोरुरी ik कर रही कूछ नहीं कर रही है यह हैं चेनी से काम करना था खैनी नहीं करना था लेकिन अब खैनी चैनी चल रही है एकदम में देख रहा था और देखो बख्त भी हो जाएगा फिर भी विक्ति पड़ा अभ्यस्त हो रहा है अब वह अपने मन को ऐसी निम्नतन निम्नतर और निम्नतम वस्तों को को एकसेप्ट करने के लिए प्रशिक्षित कर चुका है यह मानते हैं ना कि बचपर से कोई पैदा वाइट वह कर पैदा होते तो मां कोई खेनी नहीं खिलाती किसी को तो जिस प्रकार से खराब चीज व्यक्ति घ्रहन कर रहा है अच्छी भी कर सकता है शुरुवात में हो सकता है कि कथा आदी में व्यक्ति को मन न लगे लेकिन जब हम नीमित रूप्स सुनते हैं तो एकदम प्राक्टिकल और प्रत्यक शुरूप से देखते हैं कि यह जो प्रहपाइट जी के तादपर हैं हमारे सामने सत्य को फिर शी लेका जाते पता नहीं आपने चित को देखते है कि मैं तो ऐसा दिचित को देख रहा तो दिन में मेरा मन मुझे जासा देता रहे छोड़ो ना कर तो ली ना तुमने सुला मला कि आप दिन भर भक्ति करोगे मैं कई बार आज सुब़े से समकल पूट रहे अरे वह महत्पून कारे कर लो फिर पढ़ लिना पढ़ किताब कहा जा रही है क्या आप लोग संग भी ऐसा मैसूस होते आया नहीं होता है पढ़ते र हो लेगा लेकिन हमें समझना होगा जितना अधिक अभ्यास होगा आप दोनों लोग के उत्तर में राद हो जितना अधिक अभ्यास होगा उतनी ही मन में आ सकती भगवान के प्रति बढ़ जाए हम जितनी बार इसको पढ़ रहे है उतनी बार हमारा मन की जो कच्रा है वो करने की साथना करने की जब करने की और अंत्य दो गत्वा अगर हम इसी लालसा से शरीर छोड़ सकें कि काश कृष्ण का मुझे दर्शन हो जाए तो कृष्ण का दर्शन हो जाएगा इसके लिए आप लोग भगवदीता के कल की क्लास में कर आ सके तो बहुत अच्छा रहेगा है बहुत अच्छा छोग हम इस से रहाने जारा है मैं तिका देता हम यहां पे गीता का की श्लोक है बहुत अच्छा स्लोक गाज अब हागवत कि श्चा रहे श्लोक है ओ अ और री इसमें गाता हूं को बहुत भी सुन्दश रहे हा इस ही अभ्यास के उपर बोलते हैं यह है श्लोक पीज नंबर 16 है गीता की फाइल जो थी 4.11 की उसमें मैंने भेजावा है त्वंभक्ति योग परिभावित हृत सरोजा आसे शुरुतेक्षित पथो ननुनाथ पुम्साम यद्यद्धियात उरुगाय विभावयंती तत्द वपुहु प्रणाय से सदनुग्रहाया हे प्रभू प्रमाजी कहा रहे है आपके भक्तगण प्रामानिक श्रवन विधी द्वारा कानों के माध्यम से आपको देख सकते हैं भवान के बारे में सुनते हैं भवान की रूप की धालना होती है और इस तरह उनकी हृदे विमल हो जाते हैं पवित्र हो जाते हैं यह बा भगवान के बारे में भगवान स्वेम हिद्धय को साफ कर देते हैं आप अपने भगतों पर इतने द्यालू है कि आप अपने को उस अध्यात्नी के विशेश नित रूप में प्रकरद करते हैं जिसमें वे सदेव आपका चिंतन करते हैं शिमर्भागवत 3911 और वेक्षा तो क कृष्णी की धालना वैसे ही करते अब मालीजे कोई नर्सिंग देव का भक्त है तो नर्सिंग देव का रूप उस पर कर सोचेगा वो कोई वेद्व है नहीं इसमें सारी रूप एक जैसे हैं तो जिस रूप के प्रती भगवान की भक्त आ सकते हैं जिसमालीजी कुछ बल रहा हूं गौर निताय रादिशाम सब भक्ता अलग लागे जो लोग रात दामुदर की सेवा करते हों के प्रति आ सकते हैं तो भगवान इस प्रकार से जिस जगह भगवान के रूप को भक्तों ने ध्यान किया है वैसा ही भगवान रूप पर कट रूप ध्यान दीजे प्रमानिक रूप सर्श्रवन की विधी के द्वारा भवान की धालना करते हैं बार बार भगवान का ये दर्शन करना जब करना सुनना ये हृदय को पवित्र करता है भगवान जैसे जैसे हमारे पूरी तरह होता जाता है पूरी तरह हृदय होता जाता और पूरी तरह शु करित हो जाएंगे प्रश्ण बनता कि कव हाँ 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 देखे देखे समझी बात कई बार रुची और आसक्ती को हमें जनरल सेंस में कहते हैं आप उसको वहां मत लिजा कि वह रुची आसक्ती के प्लैटफर्म के बात कर रहा हूं आसक्ती का मतलब यह है कि जो भक्त लोग इ प्रिद्दावन के हैं उनको भगवान कृष्ण बल्राम ही अच्छे लगेंगे वनके कृष्ण कृष्ण कौन से हैं तो सुझेंगा इसा कृष्ण बल्राम है समझ रहे हैं ना मेरी बात जैसे जो लोग आ कर नेचरल जो का हाँ हाँ आफिनिटी के लिजी हाँ टेक्निकल लेकिन जैसे देखिए राधा कुझ बिहारी है पुने के तो भक्त जो वहां सेवा करते हैं तो अपना सेंटर मालेजे कानपुर में भी खोलेंगे तो भी राधा कुझ बिहारी की फोटो लगाएंगे ये बात है आप देखो मैं आप कहीं पर भी जाओंगा तो फोटो है लेकिन उसमें अपने भगवान को देख वह है लोकिन मेरे से उन्मभव नहीं हुपाता जिसे मैं आप कशे बार माय पूर गया लेकिन प्रार्थना नाहीं कर पाता है én मुझे सिद्हांती करों प्रमादव क doubles नहीं है लेकिन एक भाव की बात होέλ सिव Exceptwerkほ लग रहता है य करके.. इसमें बहुत सुन्दर से बात है ..सको बोल करके फिर ने हो की 실utta एक इस वाला मार्ण और आखों से देखने वाला मार्ख इस्के दव्हुरा भगवान रिदे में आते है.. और सीधा रस्ता है भगवान भगवान में पहुंच कर सीधे कार करते हैं सुनने के दोरा मैं आज एक विक्ति को बात कर रहा था और असे मजाक में बोल रहा था तो मुस्करा रहे थे और मैं मजाक करता जा रहा था और मुस्कराते जा रहे थे मजाक करता जा रहा हूं मुस्करात रहा है तो वो रस कैसा भी सकता है यह क्यों बोर कर रहा है वो भी एक रस है और इसकी बात समझ में नहीं आ रही है हाँ वो भी रस है हाँ यह सही बोल रहे है कितना अच्छा बात बोल रहे है लेकिन जैसे ही सुनते हैं कि शब्द उसका प्रभाव हमारे हिर्दे पर तुरन अब बताईए यह कितने एक छोटी सी बात था सारा हमारी साधना भक्ति का उद्देश का या क्या देख रहे हैं हम लोग यह देख रहे हैं कि हमारा हिर्देश शुद्ध होगा तो बहुत प्रकट हो जाएंगे यानि कि महाराज कितनी बात बस बात को बोल रहे हैं कि साधना बग्ति का उद्देश रही है कि मैं अपने हिर्दे को शुद्ध कर दें, चित्य का निर्मान कर दे हैं, भगवान तो अपने यह आप आएंगे, भगवान को फोर्स सो ना कर सकते हैं, आपनों मेरी बास समझ रहे हैं, चेतो, दारपन, मारजनम ने चुनते हैं, पहला दिया गया, भागवात पर भी दिया गया, बड़ा स्पोस्ट है कि यदि हम भगवान के बार में समर आवाज आई दोगी वक्तों को, यहाँ पर लाइट चली गई, आवाज आ रही है अपनों को, इन्हों के ठीक है, अब यह बड़ा इंट्रोस्टिंग है, यह बहुत रवाल करते हैं, इसको परबा समझाते हैं ऐसे कि मान लो किसी ने सूवर के शिरी वह बहुता करें रहे किया है, तो उसको अगले जीवन में सूवर का शरीव पराप्त हो जाएगा, देखिए, कैसे पराप्त करें विक्ति softly, इस जगत में कुछ ऐसे लोग होते हैं, जो northern, खाने में कोई भेद भाव नहीं मानते हैं आपने सुना हो जो मासमूस खाते हैं हम आशा कोई भेद भाव नहीं मानते कि यह खाना है कि नहीं खाना है अच्छा अब कौन विक्ति भेद भाव नहीं मानता है प्रकृत दीगाई सुवर कोई भेद भाव नहीं मतलब अब तुम अप्टू स्टूल युके नीड प्रपाज कहते हैं मल भी खा सकते हो कोई भेद्धाव करने की जरूरत नहीं है तो वह इस प्रकार से कि निम्न निम्न तरेका सुक्ष्म स्रीका निर्मान कर रहा है यह बहुत सुंदर बात है प्रपाज बहुत आप लोगों पता नहीं लगता है कि ने अमको तो जो सुनते है ना प्रपाज जीक बाद बड़ अच्छी लगते प्रपाज के ते यह बताओ भगवधित तो बोलती कारणम ग संगस्या सद असद योनी जन्मसू गोणों का संग करने से सद अनि देवता की अनि और असद अनि निम्टर पश्वादी की विक्ति को पराप्त हो रहे है तो कहें ऐसे कैसे तो कहने यह बताई फिर अलग-लग लोग की ओ रहा है यहां पे देख्यों सुबर को देख रहा है शान आप एहां चीटी को दिख रही मच्छर को दिख रहा है उसने ऐसा मन बना लिया कि मैं खून पी के जिऊंगा है तो समी मोग हो पी रहे हैं किसी ने खूशिकन जीवात अब अबत ही तक हमने जो कुछ किया सो किया हम कुछ नहीं कर सकते लेकिन इस समय व्यक्ति विवेक धरे कि मुझे कैसे अपने सुक्ष्म शरीर को प्रभावित करना है ताकि आगे जा करके मुझे कम से कम देवता का शरीर तो प्राप्त हो भगवान का पार्षद बन जा तो तो बहुत इच्छ क्या इंप्रेस करने के लिए नहीं बोला जा रहा है अगर हम भवान का प्रसाद ग्रहांड करते हैं नामच चालन करते हैं बवान के बारे में सुन रहे हैं तो क्या हमारा सुख्म शरीर पवित्र हो रहा है जी हाँ और उससे आने वाला स्थूल शरीर भी हमको पवित्र ही प्राप्त होगा Yeah, dallhead कि इसमें क्या महत्पुन बातने आप बोल रहे हो Yeah, कि क्या इस जगत-एifie जो लोग कुछ बोल रहे हैं का रहे हैं देख सफ़ी एं कुछ विचार है लोगों को के अग्ली जना में क्या प्राप्त होगा किवल इसी जीवन के बारे में वो सोच रहे हैं शायद हम लोग इस ग्यान के महत्त को भी नी समझ रहे और आप लोग सोच रहे थे किता इंट्रस्टिंग ना एक भगत थोड़ा सा मुझे हलका सा निरॉसाहिद कर रहे थे यह निरुसाहिद कर रहे उपर उपर से वो बोल रहे ते सोच रहे ते कि यह बत हाइफाइश लोग है यह हाइफाई है कि यह इसी का अभ्यास करना है यह गॉडट कोई वेखती यहाँ किसी के दम हो तो यह बता देजी किया यह लोग हमारे लिए महत्पून है यह नहीं कौन विरोध करेगा यही तो सारे शास्त्रों का सार है कितना सुन्दर बात है याने कि हमें को भी उप्देश प्राप्त हो रहा है उस सार को सेंटर में रखी और क्या वो उप्देश है उस सार के अंतरक्त है यह नहीं विचाद कर ले क्योंकि हर कार जो हम कर रहे हैं खा रहे हम बोल रहे हैं देख रहे हैं उसका संसकार हमारे मन में पढ़ रहा है आपने कभी इस देखा नहीं कि मालो प्रसाद पा रहे हैं और जो सर्व कर रहा है वो कुछ भी बोलना शुरू कर दिया आप उटके जाने सकते फिर अपसुचते यह फाल तुम्हें खा लिए हम तो बात हमकभी सुनिए हम सुनते ही नहीं मायर्य मन में आता ही नहीं और हमको सुना के चला गया और फ филь आपसोचना शुरू कर देते हैं हुगा hen वहां पर सब लोगे लेकर लिखाते हूं वह एक लग बात है लेकिन नहीं मैं जूम वालों को देख की कुछ बोल ला था आप नहीं कभी ऐसा नहीं हुआ आप खाना सालू किया वक्ती कुछ नहीं आपको मतलब भी नहीं आके सुना दिया आपको इसी तरह से कितनी चाप बन रही है अटीस हम लोको पिछले जुनम में तो पता नहीं था इक इतनी बड़ी बात कितना बड़ा रहा से हमको मिला is it not कि हमारे मन में जो चापे चल रही ह के संबन में सोचता है तो हित जो हितकर नहीं है तो उससे अगले जनमें उसी के अंसार जनमेना पड़ता है दूसरी और यदि कोई मृत्ति के समय कृष्णिका चिंतन करता है तो गोलोग उन्दावन नामक वैकॉन लोग को भेज़ती आता तो एक बात बताईए एक बात ब और वही हेवी वेट का एक्जाम पेपर कॉष्ण में आता है पेपर में तब हम बोग कहते हैं ना मैंसम भी हो चुका है कि अरे थोड़ा उस्ते मसालत है कि अभी मन्यू की तरह चक्र वह बस वह पॉइंट याद आता तो पूरा मैं पेपर कॉल जाते हैं तो क्या यहां बगवान कौन है यह पूछ जाएगा कृष्ण पास हो गए और कुछ और मीवान कॉन है मतलग किसका स्महरन कर रहे हो यह कैसे प्रश्न यह आएगा कृष्ण का स्महरन करेंगे तो हमेशा हमेशा के लिए प्रवल्म सौवट लेकिन आप जानते मैंने धरन क्यों दिया हो जाएगा कि बहुत सुन्दर बात हमने सुनी थी कि सच्चे भग्त हो सच्चे मित्र एक दूसरी की तरफ नहीं देखते वह एक ही उद्देश की तरफ देखते चाहे उपती-पत्नी हो चाहे वह मित्र हो चाहे भाई हो या जो भी हो हुआ हमारी सच्चे मि张 देखने दो करें कよね है ळिए हमारी सहुता करें इसने कि हम और अधी क्रिश्ण का स्कुन कर जो आप लोग भी मेरी बहुत बड़ी कारी करना बड़ा कठिन है बड़ा बड़ा प्रशर है और ये भी देख रहे हैं कि संग में ऐसा लगता है कि हम सत्यूग में आके मानते हैं इस बात को है ना इतने साल हो गए हम लोग अलमुस्त तीन साल से वरा है तीन साल से शायद नीमेत नीमेत रुप से प्रभपाजी को दो टाइम पढ़ लेते कुल मिला करके मैं समझता हूं कि पंदर दिन के लिए भी कास नहीं बंदूए होगा वान की कृपाजी रही ऐसा कभी कर सकते कि तीन साल में खाली पंदर दिन प्रभपाजी गना तो को ना पढ़ए हों कोई लोग तो चाह तीन साल में पंदर दि दुक्ष में होती है अतेव शुला रूपगो स्वामी भक्तों को अपने मनों को प्रशुषित करने का अप्तेश देते हैं जिससे वे कृष्णी के अत्रिक्त और कुछ भी स्मर्णा रख सके मुझे बहुत अच्छी बात लग रही देखे अपने मनों को प्रशुषित करन तक मेरा मन मुझे को कहीं लेकर जायेगा मेरे साट वाले मुझे को कहीं नहीं ले जा सकते सब को दिले कि क्या लगता है हमारा कोई विक्ति मर गया और मरने के बाद वो कहां गया अटकल बाजी कर सकते लिए पता तो किसी को नहीं रहता ना कि कौन कहां गया जैसे हम लोग स्टेशन पे रहते हैं ट्रेन में तो कोई वाकती मिल जाता है हमारा संबंधी होता है अगर फोन नमबर ना दी कि जाये तो वो कहां उतरा और कहां चला गया तो कुछ नहीं पता ना भीड में खो गया वो कुछ समय के लिए हमारे पसंग आते हैं देखे हां तो अब कहां है को अमीद है कि भावान के पास ही गए लेकिन कहां गए को क्या पता है जो ना पिता जी कहां चला गए पता कहां बाबाजी कहां गए तो कहां जाएंगे अन्यों को नहीं पता रहेगा, वो हमको सहन करना है, वो हमें देखना है इस चरीर को छोड़ करके मैं कहां जाओंगा वो मुझको उसकी जवाब देही मुझको देने इसलिए कह रहे है श्रीला उपदेश्यों का सार यह है कि कृष्ट में मन लगाने का प्रयास करो, बात बहुत सिंपल है लेकिन पकड़ने वारी बात है, श्रीला प्रभुपाद जी इसको पांच एक पैंतिस में बहुत सुन्दर तरसे से बताते हैं कि किसी ने भगवान का न अब आप देखो वहां बताया गया की देखिए उसका देह तो वही लग रहा है, वह कुत्ता खाने वाले के पैदा हुआ है, तो कहां बंधन कर गया है तो प्रभुपाज बहुत सुन्दर बात बताते हैं आप लोग पढ़ सकें तो पढ़ सकें पांच एक पैंतिस भागव अब है क्या बोला हरी आपको कुछ न लगा नहीं ना तुरंत ही मन रायती थी मंत्रा तुरंत ही उसका शुक्षम शरीर परवड़तित हो जाता है ठीस ब्रिलियंट जैसे ही हरी बोला कृष्न बोला गोविनुदबोला माधव बोला मुकंद बोला तुरंत हो दिखता है गय इसलिए दुबारा जन्म लेगा तो फिर हम देखते है भक्तों को जन्म होता है भक्तों का जन्म कर्म के अंसार नहीं होता है वो इसलिए होता है ताकि उसके भक्ति के जो फल फूल आने है वो पूर्ण हो जाए वो कर्म के अंसार आप में से कोई जन्म नहीं लेगा मैं भी औ मुझे कट्माई यह लगती है पता है कि हमारे भक्तों को सुना सुना के साथ मेरा प्राण बहार आ जा लेकिन एक ही भी बात समझ में नहीं आती। एक ही बात भी एक सिंबल सी बात समझ में नहीं आती। किसी भक्त का कुछ गर्बर नहीं हो सकता है। सबका परफेक्शन है कोई थोड़ा देने पहुंचे कोई पात में पहुंचे का बस। किसी भी भक्त का जन्म कर्म के अंसार नहीं होगा वो भगवान की विस्था के अंसार होता है। और जो भी भक्त के जीव में, किसी भी भक्त के जीव में सुख दुख आ रहा है, तो वो किवल भक्ति करने से सुख आ रहा है, अपराज करने से दुख आ रहा है, बस, लेकिन वो सिधे भगवान के नियंत्रण में है, कितनी बार बोलागा है, भगवान की भक्ति का फ़ल इतनी सी बात समझने चाहिए ना कि डोंट रेज हैंड्स अगर कुछ कुछ को प्रश्ण करना है तो आप टाइप कर दीजिए मैं इसको बाद में देख लूँगा तो एक बहुत सीदी सी बात है कि यदि हम किसी को भी प्रेस्टिशन दे रहे हैं या भक्ती में आगे बढ़ने की सिक्षा दे रहे हैं तो हमारा उद्देश यही होना चाहिए कि उनको इस प्रकार की सिक्षा दे सकें जिस्वे निरंतर भगवान का स्मरन कर सकें और देखें निरंतर ना कर सकें तो कम से कम नीमित रूप से करना तो बहुत जरूरी जैसा कि हमने पिछले श्लोक में सुना था आदराध अनुदिनव ठीक है नेक्स्ट इस इसी प्रकार जीव को केवल कृष्ण के वेश्य में बोलने के लिए और केवल कृष्ण प्रसाद चखने के ल रही है क्योंकि हम शायद बार बार इस बात को भूल सकते हैं अरे तो एक गुलाब जामुन अगर भगवान को अनुवर प्रित खा लिए तो समें क्या नुक्सान हो जा रहा है है हम सोच सकते हैं बड़ नौ श्रियर रुपको स्वामी आगे हमेशा देखना जब भी इंद् होता है है तो हमारी चेतना ब्लंट हो जाती है है के ही ब्लंट समुछते ब्लंट शार्प का एंपो शार्ट का व्लंट तीष्व नहीं रहती बूद्धी क्लिखर नने रहती अटिट्ध४क्र ऑने कप्रस्ताित प्राप्त करना प्रयास करें भी तो हम पता है मैं अपने संग देखता हूं उसमें कोई सामने बैठा हो आज भी विक्ति मिल गए थे बड़ अच्छे विक्ति थे तो यह सोचना कि हम कैसे इनको कन्विन्स करें हाई ना मुझ चालन करने के लिए बड़ा स्ट्रॉंग मेडिटेशन है क्या करते हैं आप अम यह करते हैं अच्छा ठीक कितने पर जूटते हैं आप आप सब नॉर्मल कर रहे हैं और लोग को अपने बारें बात करना वैसे इच्छा लगता है लेकिन constantly हमाई सोच रहा था कैसे इनको मैं बोलो कि किसी तरह से वो जब करने के लिए जब करते भी थे लेकिन कैसे और से और जब कर सकते and all this process what you are thinking हम क्या सोच रहे है इस वेक्ति को मैं कृष्ण कैसे दे दू कृष्ण का नाम कृष्ण से भिन है कभी ट्राइ कीजिएगा आप वो मुझसे मिलने नहीं आयते वो अपने पिता जी से मिलने आयते कभी सोच ऐसा करते हैं कभी ट्राइ किया इस रही नाइस डे टोडे मेरे कुछ दो वेल्डर मिलने के लिए आयते मस्से तो उनसे में बात करना तो लोग उस बहुत धनी हो गए यह है जो भी है तो आप लोग सब कुछ कर लो ठीक है रही हरी किष्ण मंत्र कर सकते हैं करो यह हां नहीं किर रहे हैं बहुत दिन से बहुत दिन होगा छूट वे क्या बता है जारे दिखो तारे कहो कृष्ण पुदेश काश एक लालसा आपके हिर्दे में रहे कि उसक्ति हो हर किष्ण मंत्र कर ले बड़ा असानी से मन ऐसी प्रचार की भावना से कि द्वारा मन भवान में लग जाता है श्लडूप को सामय आके सराह देते हैं तिश्टन व्रजे मनुष्य को विरिंदावन में या व्रजभूमी के किसी भी भाग में रहना चाहिए बहुत अच्छी बात है धान सुनिए व्रजभूमी 84 कोष क्रोष के शित्रफल तक मानी जाती है एक क्रोष दो वर्ज मिल के बराबर होता है जब मनुष्य विरिंदावन को अपना आवास बनाता है तो उसे वहां किसी सम्मुन्नत भक्त की शरण ग्रहन करनी चाहिए इस तरह मनुष्य को कृष्णत्था उनकी लाओं के विशे के ही विशे में सोचना चाहिए ये है वास चुद्ध हो जाएंगे वादनावन की कृपा से लेकिन वास्तवे कृप से वही लोग रहते थे और वह किवल कृष्णी की लीला का चिंतन करते थे खिर्ष्णी की लीला का श्रवन करते थे वाट अमेजिंग लाइफ कि आप किवल कृष्णी के बार में बोल रहा है सोच पता नहीं मेरी कभी ऐसा इच्छा हो रही कि आप थोड़ा फ्री हो रहा हूं तो मैं सोच रहा हूं कि ये क्लास तो ऑफिशल क्लास हो गई उसके बाद फिर जा करके नौ बज़े से लेकर फिर को चैतन चतामित की अंग्रेजी में क्लास हो और को आना चाहे तो फिर हम जू प्रफिशल को फालतू बात सोचने से बोलने से क्या लाव है बताई एक बगत ने बड़ी सुंदर सिक्षा दी थी कि तब सो जब नींद आए समझे मगा क्या नहूं का आशे क्या था को अब यहने का ताइम हो गया नेंद का नींद का था हो गया बगरजण के लिए आसे कि टाइम हो गया है नेंद पूरी हो जाने चाहीए प्रफर ऐसने कल्ध बड़े अद्भूत बाते हैं सब इस तरह मनुश्य को कृष्णता उनकी लाओं की विश्य में सोचना चाहिए देखने का प्रयास कीजिए मैं फिर भाई धारन दे रहां आपनों को एक्जाम में जो प्रश्ण का उत्तर त्यार नहीं की है वह सोचने से भी याद नहीं आता है अद्रिष्टात अस्रताथ भावात ना भावोप जायते जिसको देखा नहीं जिसको सुना नहीं वह भाव शर्दे मुत्पन नहीं होताः और वही बात हमें गीत में सुनी ना भी यम यम वापिसमरन भावम तो समझ में आखा रहा लिंक जिस चीज का हम श्रवन किर्दन करते हैं वही भाव मन में जपा रहाता है यही बात बिली जा रही है प्रवपाजी ने बड़ा सुंदर बोला भी है जन्म कर्म चमे दिव्यम करते हैं यह कृष्णा बुक है इसी को पढ़ो इसे पढ़के तो इसे दीपराप्त हो जाएगी कृष्णी की लिलाओं को पढ़ो वस्तता अगर आप विचार करें इस डिसकुशन में भी हम लोग कृ तो उसका भी कुछ अवकाश होना चाहिए चैतन चर्थामेतिया कृष्णा बो क्या कुछ भी देखते हैं कि असे समय निकलता है इसकी और अधिक व्याख्या श्रिला रूप गो स्वावी ने भक्तिर स्वामें सुंदु में की गई है कृष्णन कृष्णम स्मरंजनम चास प्रेष्णम निजसमीहितम ततक थारत चासव कुरियाद्वासम ब्रजे सदा भक्त को सदय वरज के दिवशेत्र में निवास करना चाहिए और सदय कृष्णम स्मरंजनम चास्य प्रेष्णम अर्था त्रीकृष्ण तथा उनके प्रिय पार्षणों के स्मरंण में लगना चाहिए ऐसे पार्षदव के पदिचिन्यों पचल कर और उनके नित्थ पत्थ निर्देशन में आश्र लेकर भक्त भगवान के सिवा करने के लिए प्रबल इच्छा प्राप्त कर सकता है इसका अर्थ क्या है मैंने पहले भी वाक्या करी थी प्रयास किया था कि भगवान करते हैं अभी भेद नहीं देखना शुरू करते ना चाहिए लेकिन कुछ आगे और बहुत उन्नत अपने आप सुनते सुनते होगा तो उसे कुछ विशेश लिनाओं का वस्मरण करेगा और उस प्रकार से वह प्रस्शन प्राद करता है और उसके प्रति उन लिनाओं के प सुनते हैं सेवक साधक रूपेणा सिध्ध रूपेणा चात्रही तद भावलिप सुना कार्या व्रज लोकानुसारत व्यज के देविशेत्र व्रश्धा में मनुष्य को परमेश्वर श्री कृष्णी के सेवा भगवान के पार्शदों किसी भावना से करनी चाहिए और उ साधकार दोनों ही वस्ता में लागव होती है जब कोई सुद्ध पूरुष अर्थात आध्धात्पे ग्रूप से मुनात्मा होता है श्रीला भक्तिजदान से ठाकोर ने इस लोग पर नेम प्रकार से ठीका दी है जिसने अभी तक कृष्ण भावना मृत में रुची का विक सुद्ध करना चाहिए इस प्रकार ऐसी वस्तों के रुची उत्पन करके मनुश्य को रिंदावन में रहने तता किसी योग भक्त के इंडिदेशन में संदक्षन में क्रिष्ण के नाम यश ली नाउं तता गुड़ों को स्मर्ण करने में अपना समय पिताना चाहिए तो इ वेक्ति सोचने लग जागे ना कौन वो गूरू होंगे जिनके मार्दर्शन में सब सुनूंगा पढ़ोंगा देखी बहुत सिंबल सी बात बहुत सिंबल से धान सीखे जब किसी ज्यान के हम योग होते हैं तो भगवान हमारे हिर्दे में ही बैठे हैं और हमको व्यवस्थ बना देंगे ऐसे वेक्ति के पास ला देंगे जो हमें इस प्रकार का प्रेसिक्षन दे दे बजधान रखेगा प्रभुपाज जी इस बात को इसी पुस्तव के इंट्रिक्शन में कहते हैं कि वेक्ति को पहले अपनी इंद्रिया स्वैमित करनी होती है और फिर उच्चतर ज्यान उसे प्रकट कराया जाएगा जैसे आप कॉलेज में भी देखते हैं कि दूसरी ग्लास के बच्चे को शेक्स्पिर नहीं पढ़ा जाता इतना तो यहां का टीचर भी जानता है कटना यह है कि बहुत से भक्त धहर छोड़ सकते हैं और सुचते हैं कि हम साल के हिसाब से प्रग्रिति करेंगे साल के हिसाब से प्रग्रिति नहीं करते हैं साल दो साल पास साल नहीं होता है यह वेक्ति पुछे यह अनर्थ कब जाएंगे अनर्थ निवर्ति के बाद इसे पुछो कि अगर भक्ति नहीं करो तो अनर्थ चले जाएंगे जैसे परम पुझे गौर्किष महाराज बोलते हैं कि लोग कहते हैं हमारा मन नहीं लग रहा है जब मैं तो जब छोड़ने से लगने लग जाएगा कथा समझ में नहीं आते तो कथा नहीं सुनने से आने जाएगा यह बात बोली जारी ठीक है मोटा मोटा समझने का प्रयास किजिए भक्ति की अनुशीलन के विश्य में समस्त उपदेश्यों का यही सारांश है नवदिश्यत अवस्था में मनुष्य को सदैव कृष्ण कथा सुननी चाहिए क्यों यहां यह बहुत इंट्रस्ट मतरा को अर्थाब श्वीकृत्न की सतर मैं यह बहुत इंट्रस्टिंग यह किस तरह से देखिए पहले वैती सुन रहा होता है वो कुछ समझने रहा होता है व सुन रहा होता है अदर से उसको नहीं स्विकार कर रहा है किरा है आश ह्युक्त शइन महीं प्रिमाश्पद है न जादी एक भक्त हमको भी आईटी कानपूर के हैं वो उनको मेसेच किये रात्री में कि अरे सब भक्ती करेंगे तो फिर देश का डेवलोप्पेंट क्या होगा तो सुन लिए हैं लेकिन अभी स्विकार नहीं कि समझ रहे हैं बात हमने का आपको पता है कि डेश के डेवलोप् इस्तावला इसंते हैं हर्चीज बनाने तो नहीं बढ़ जाते हो उसक उपयोकिया जाते हैं इसको प्रक्रत मनाने आणिए वह एक अलग बात है लेकिन हम क्या बात रहे हैं तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं लेकिन वरन नहीं कर रहे हैं वरन मलज श्कार करना इस वेरी नाइस कृष्णी के जन्म कर्म दिव्य है सुना तो एक ही बात को जब बार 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 वेक्टी सुनता है तब उसके हृदे में उसकी एक्सेप्टेंस आती समझ में आ गया बहुत ही बात सुनतर है क्या यह आप लोग देख पा रहे हो यह आप सुनते हो कि सुबह चार बज़े उठकर के स्नान करना अमरित्स्नान है अब ऐसा नहीं है कि कौल अब हम जब जल उठाएंगे उसे बस्नान करेंगे तो वो देखे कि अमरित लिखाओ या अमरित असा हो जाए लेकिन वो है अमरित्स्नान तो लोग सुनते हैं, लेकिन स्वीकार करने का मतलब वो करने लग जाएगा ना उसको जीवन का उद्देश है कृष्ण प्रेम की ब्राप्ति करना जैसे अभी हम यहां बोल सुन रहे हैं, चलिए, यह सुन रहे हैं ना कि नदिक्षुद भक्त को लगातार कृष्ण करता सुनना चाहिए है ना, यहां तो अपने खट से हम से, हम सब लोग यह यह बोल दिये, लेकिन स्वीकार करने में समय लगता है, सभी किसंग होता है, ऐसा होता है, मैं परफेक्ट हो गया है, यह जगद दुख का घर है, अच्छ आशास्वत, हाँ हाँ घर गीता तो गलत नहीं हो सकती, शही कह रहें है आप, दुखाले हम, हमको तो नहीं लग रहा है, इसलिए बोल रहा है कि वरंदिशार्था स्विकृति के स्थर के सुने रहा है इस द्राइज्टра कर लेने पर वह क्रिष्ण कत्हा सुनने में अनुर्च्थ जाता है समझ में आगा इतो बहुत भधिया चीज है शुकार का मतलब यह ओता है तो वह दून करने के आपको प्राप्त करता शुपर गणिए मन में की नहीं स्कूटर चलनी विहां हर व्यक्टी कही न कई चल रहा किसी को नहीं क्या हो इस चुनते है libre रहते हैं तो व्र न की एक着े प्र मुश्क कर लिए दिरसे करके स्वार बी करने लगता है चलते फिर भी कृ Zhao का स्मरण कमें है उन्यत कृष्ण स्मर्ण के पांच क्रमिक अंग हैं उनको हम कल सुनेंगे ठीक है सुल स्टॉप फिर ओर्मी कर्द वैसे तो होता है वेव तो यहां हो कह रहा है कि कीर्टन करते करते वह आनंद की लहर उसके स्मर्ण में आ रही है तो उसको स्मर्ण अधशा कहते हैं नहीं एक यह पारग्राफ पढ़कर रूजेंगे बहुत ईजी है को इस्मर्ण अधशा, के इस्मर्ण में क्रिश्न को स्मर्ण अबाद रूपन चलता है जब होता है तो केंदी रूछ दो करवे द्थान कहलाता है और जब ध्थान विस्तूरत होको तो नुच्छ केलाता है अबाद तता अन्वेरत अनुस्मृति से मनुष्य समादी दश्या को प्राप्त होता है समय तो एजी है वो मतलब करम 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 से विभिन सुपानों का वन वह रहा है समादी के पूर्ण विविख्षत होने पर आत्मा अपनी मूल वैधानिक स्थित्य को समझ सकता है अर्थात, अब वह माया के विकारों से किसी भी तरह से प्रभावित नहीं होता, उसका मन सदा ही कृष्टी के रूपे इसमरण में रहता, वह हमेशा दासे भाव में बना रहेगा, उसका चुत यही भाव यही रहेगा, कि मैं कृष्टी का सेवक हूँ. उस समय वह कृष्टी के साथ अपने सनातन संबंद को भाली भाती तथा पूर्णता समझ सकता है, यह संपत्य दशा अर्थात जीवन की पूर्णता कहलाती है, समझ में आ गया, इस समय तो हम बिलकुल ही भूले हुए हैं हम कौन हैं, इसलिए बार बार याद दिला जाता है कि तुम कृष्णी के दास हो, और यह जवस्ता है इसमें वक्ती बिलकुल भूल जा रहा है कि वह दे है, क्या आप लोग इस कटनाई का अनभव कर रहे हैं कि हम लोग ना चाहते हुए भी यह मानने के लिए बात दे हैं कि हम दे हैं, I think this is easy to understand, experience, दिख रहा है कि यह कटा चट से मेरा कोई मतलब नहीं है, यह लिवर, गॉल वेडर, मेरे, गॉल वेडर, मेरा, मेरा, मेरा करते हैं, तो हम नहीं है न, थियोरी में तो हमने सुन लिया है, लेकिन हम देख रहे हैं कि कुछ है एनरजी जो हमारे इस ज्ञान को ब्लॉक की हुई, और यह जैसे जैसे जिद्या भगवान के वक्ति के द्वारा नष्ट होगी, तो एक सितिती आज आज आगे कि वक्ति केवल अब अपने संबंध का हिस्पारण करेगा, आगे की बातों को हम कर ले लेंगे, आज तो हो गया समय, प्रशनी किसी भग्त का है तो हम देख लेते हैं, यदि हमारा मन भगवान के ही अन अवतारों पर ट्राइक नहीं करता है, तो क्या ओफेंस है, नहीं, नहीं, ये कोई अपराद नहीं है, देखिए, सभाविक सी बात है, गौड वश्न श्रिशी राधा कृष्ण का स्मरन करते हैं, गौण निताय का स्मरन करते हैं, तो लोग कहते हैं कि प्रस्थि के प्रकाष में हम देखते हैं, उर्दoten श्रह इंज आन मने जाताते हैं, जो सत्र्ष गोण ये हो ये इन आजन मने जाते हैं, और थो अम रुकम वुबस फाइंस को नहीं दिख़ राहो हैं, लेकिन जो कें जन बेखते हैं, भीण ने बंधिक सका चयु चिंझा से छोड़ रहा है कैसे श्री पेल सव्च शाम उजर्ण आपने सपनर क्या हुण क करके तो आप भी देले कि ग्यान चुलार से युक्त हो कि उसके पास ज्ञान है कि ज्ञान की छस्व से देखा जाता है एक बाक्त प्रश्न कर रहा है कि कोई विक्ति अगर किसी भग्त की प्रति अथित्दिक आशकता है और वह भग्त हो लोग चल जाए तो हम भी चले जाएंगे तो उध्वसी यह प्रभुपाजी पॉछा के रहा ही प्रभुपाजी अगर हम कृष्टी का में आप का सुमर्ण करें तो को आप Յथा झाएंगे कृएं यह तो देखे अऔर पती कि यह फिज्छटी के परांत के प्रहुपांजी के शिक्षान से साधूं से आफ सकती यह तो प्रसंग प्रसंग अज रम पाशं आत्मनम कवयो विद हूँ सहेव शुकृतों मोक्षदार्म अपावरितम यह जो मारा आसकती है यह अजर यह कभी बुढाना होने वारा असकती है लेकिन यही आसकती सेव साधू शुकृ तो यही आसकती अगर साधू में हो जाए तो मोक्षदार में पावरत मोक्षदार में खुलने वाली होती लेकिन क्या मतलब है साधू से आसकती का मतलब है जो साधू कारे करते उसमें आसकती अब साधू उसमें पत्ते खेलेंगा कोई तो साधू लोग जिस कारे में लगे हैं कृष्ण कथा में कृष्णी किर्टन में उसमें अगर आ सकती है शराबियों में आ सकती का मतलब क्या है चाय पीना शराबियों के संग करेंगे तो चलना में तो नहीं पिएंगे न क्यों भाई आज चलना में तो पीते हैं तो क्यों भक्तों के संगति कर रहे हैं आप यह बात समझो मैं कहों भाई वो लोग शराबी में बड़े आ सकते हैं मतलब क्या है शराब में आ सकते हैं तब तो शरादी में आ सकते हैं तो मतलब क्या है तो कहो कि हम सादू में आ सकते हैं मतलब कृष्ण कथा में आ सकते हैं तो सादू में क्या सकते हैं सादू के दा पिक्चर दिखाएगा सोचने वाली बात है किस तरह से आ सकते हैं यदि घर वाले कता में रुची नहीं ले रहे हैं तो क्या अभी वे ग्यान के योग्ये नहीं है भाई देखो क्या कहा जा जिसके पास कान है वो सुनने योग्य है ही न लेकिन उनके पाप इतने जम्मे हुए है कि वो सुनने की इच्छा उनके हिर्दय में है नहीं तो उनके प्रसाद खेलाईए बहुतिक सुख की कलमस्य कैसे मुक्त हो अरे भाई यही तो तरीका है शुन्वताम स्वकथा कृष्णा पुन्यशवणा की इर्टना रिदयन तस्तबद्रानी विधूनोती इस्तुन हुट्सताम जो विक्ति भाई रिक्ष्णी के बारे में सुनता है आगवद से भगवद गीता से हरे कृष्ण मंत्र बोलता है तो उसके कलमस्य को भवान स्वयम साफ कर देते है कई यह ना नए भक्त लोग हर बार रहे प्रश्णी करते हैं सुचते हैं कि कोई नया उतर है उतर नया नहीं है आपको धैर से वही दिवा को लेते रहना है क्या भक्ति एक कर्म है नहीं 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 भक्ति कर्म नहीं है कर्म वस्ता इंद्रितिति के लिए कारिक किया जाते है उन्हें कर्म कहा जाता है बकति द्वाखन की प्रसंदा की लिकिये जाती हां का एक वगत नियुक्त बोल रहा है कि जब ब्लब का दो बहुत कहता है कि भॉणब को विक्ति लत गॉलोक नहीं जाता है वह पहले वह जाता जाहूं बहुत लिए चल रही हो ग्याल से कोई आइस बनता है तो पहले उसको असिस्टेंट बना जाता है अरे भाई सिंपल सी बात समझे जो अगर पता नहीं आप मेरे उत्तर को सुच रहे हैं मैं जनरल में उत्तर दिया कि अगर वो भक्त भवाण श्री किष्णी की लिलाओं में गया अगर आप उसमें आ सकते तो वहीं जाएंगे जहां वो भक्त तो क्या सिर्थी बात है मुझको ना त्यक्त्वा देहं पुनर जन्मा न इति मामिति सुवर जुना तो मामिति की वेख्या प्रभव बात कर रहे थे जहां वहां श्री किष्णी की लिलाओं चल रही वहां पहुंच जाता है अरे कहां था क गुमा देते हैं उनको गंगा जी तरह ले आते हैं तो कहते हैं जहां तो जहां पर आप महीं प्रिंदावन हैं यह बात हैं okay so we'll stop here आगे बाते हम कलता चा कर ते है श्री श्री उफदेश आम्रत की जाए श्री प्रभु पात की जाए निटाए जोइवर न गॉर्प इमान झाल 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 झाल